दोस्तों, अगर आप भी अपने computer या laptop के hard disk partition को डिलीट कर कर उस डिलीट किए हुए hard disk partition के हिस्से को दूसरे hard disk partition में कैसे मर्ज किया जाता है जानना चाहते हैं तो ये वाली वीडियो फ्रेंड्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट होने वाली है। दोस्तों, computer और laptop में हार्ड डिस्क का partition बनाना तो सभी लोग जानते होंगे, मगर एक्स्ट्रा hard disk partition या यूजलेस hard disk partition को डिलीट कर कर दूसरे hard disk partition में कैसे मर्ज किया जाता है, यह काफ़ी कम लोग ही जानते होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे वीडियो शुरू करने से पहले हम आपका एक बार फिर स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल जो है Maruti Digital Gyan. और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। तो चलिए वीडियो आगे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हार्ड डिस्क को डिलीट करके मर्ज करने से पहले मैं आपको माई computer में जाके अपनी जो एक्स्ट्रा ड्राइव है जिसे डिलीट करना चाहता हूँ उसे यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने my computer खोल लिया, यहाँ पे देख रहे हैं फ्रेंड्स जैसे कि डी ई और एफ ड्राइव बनी हुई है, जो कि एफ ड्राइव है एक्स्ट्रा है, तो उसको मेरे को डिलीट करके दूसरे ड्राइव में कैसे मर्ज करना है वो मैं आपको आप इस वीडियो में बता देता हूँ। तो सबसे पहले हमें डिस्क मैनेजमेंट वाला जो ऑप्शन है वो ओपन कर लेना है। वो कहाँ से करते हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले हमें जाना है अपने डेस्कटॉप में दिस पीसी या फिर my computer के अंदर, उसमें राइट बटन क्लिक करके हमें मैनेज वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे फ्रेंड्स स्टोरेज के नीचे जो है डिस्क मैनेजमेंट वाला ऑप्शन, इसको हमें क्लिक कर कर ओपन कर लेना है। तो हमारे सामने डिस्क मैनेजमेंट वाली जो पॉपअप है वो ओपन हो जाएगा। अब जैसे कि फ्रेंड डिस्क मैनेजमेंट वाले पॉपअप में यहाँ पर नीचे सारी ड्राइव्स दिखा रहा है जो इस computer में बनी हुई है, जैसे कि C drive, E drive, D drive, उसके बाद एफ ड्राइव। तो आपकी जो एक्स्ट्रा ड्राइव है जो आप डिलीट करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मेरे को यहाँ पे एफ ड्राइव डिलीट करनी है जो कि पचास जी बी की है। मैं आपको यहाँ पे डेस्कटॉप में दिस पीसी वाला जो my computer वाला आइकन है इसे यहाँ पे ओपन करके भी एफ ड्राइव को दिखा देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड जैसे कि यहाँ पे डी ई के बाद जो एफ ड्राइव है ये मेरे को डिलीट करनी है एफ ड्राइव जो कि यहाँ पे पचास जी बी की बनी हुई है। तो ये एक एक्स्ट्रा ड्राइव थी, इसी को डिलीट करके मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट वाले ऑप्शन में जो एक्स्ट्रा ड्राइव जो हम डिलीट करना चाहते हैं, जैसे कि हमें यहाँ पे एफ ड्राइव डिलीट करनी है, उस ड्राइव को सिलेक्ट करने के बाद उस पर हमें माउस से राइट बटन क्लिक कर कर नीचे जो ऑप्शन आ रहा है डिलीट वॉल्यूम वाला उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स डिलीट वॉल्यूम को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ रहा है, वो भी मैं आपको यहाँ पे पढ़कर क्लियर कर देता हूँ। Deleting this volume will erase all data on it, backup any data you want to keep before deleting, do you want to continue. अगर आपका इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डाटा है उसे आप वहीं पे स्टोर कर लीजिएगा डिलीट करने से पहले। उसके बाद यहाँ पे हम फ्रेंड्स येस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब येस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स देख रहे हैं यहाँ पे जो एफ ड्राइव थी वो यहाँ पे अनएलोकेटेड हो गई है पचास जी बी की। तो यहाँ पर अब हमारी एफ ड्राइव जो है डिलीट हो चुकी है। अब ये जो पचास जी बी का अनएलोकेटेड स्पेस है अब इसे हमें मर्ज करना पड़ेगा। और फ्रेंड्स ये जो मर्ज होगा पचास जी बी का अनएलोकेटेड ड्राइव, ये उसी ड्राइव में मर्ज होगी जिसमें से ये तोड़कर एफ ड्राइव बनाई गई थी। तो सबसे पहले हम उस ड्राइव को यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा जिसमें ये ड्राइव तोड़ के बनाई गई है, और ये उसी ड्राइव में ही केवल मर्ज होगा, अदर से किसी ड्राइव में ये मर्ज नहीं होगा। तो उसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम हर ड्राइव में जाकर एक एक्सटेंड वॉल्यूम वाला ऑप्शन आता है वो देखते हैं किस पे हाईलाइट होता है, जिसमें हाईलाइट होगा उस वाली ड्राइव में से इसे मर्ज कर देना है, क्योंकि उसी ड्राइव में से ही ये तोड़कर ये ड्राइव एफ ड्राइव बनी थी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो हमने एक्स्ट्रा एफ ड्राइव को डिलीट किया था उसका पचास जी बी का यहाँ पे अनएलोकेटेड स्पेस को मर्ज करने के लिए पहले हमें यहाँ पे वो ड्राइव फाइंड करनी पड़ेगी जिसमें से ये तोड़कर बनाई गई थी एफ ड्राइव। तो उसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले जितनी हमें ड्राइव है उसमें राइट बटन क्लिक करके हम एक्सटेंड वॉल्यूम वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर चेक कर लेंगे किसमें हाईलाइट हो रहा है। तो यहाँ पे सी और ई ड्राइव में नहीं हो रहा, तो अब यहाँ पे डी ड्राइव देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक्सटेंड वॉल्यूम वाला ऑप्शन जो है हाईलाइट हो रहा है, इसका मतलब जो ये एफ ड्राइव पचास जी बी की बनी है इसमें डी ड्राइव में से ही ये निकाल के बनी है, क्योंकि यहाँ पे डेढ़ सौ जी बी है प्लस ये हमारी एफ एफ ड्राइव जो है पचास जी बी है। अब हम इसे फ्रेंड्स डी ड्राइव में राइट बटन क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक्सटेंड वॉल्यूम वाले ऑप्शन पर हमें सिलेक्ट कर सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे फिर नेक्स्ट और फिर नेक्स्ट और फिर फिनिश वाले ऑप्शन को यहाँ पे चेक कर देना। आप देखें फ्रेंड्स पहले डी ड्राइव यहाँ पे डेढ़ सौ जी बी की थी, अब वो हमारा पचास जी बी का यहाँ पे मर्ज हो गया है। तो ये दो सौ जी बी की अब हमारी डी ड्राइव बन चुकी है। तो जो हमारा एक्स्ट्रा partition था एफ ड्राइव वो डी ड्राइव में मर्ज हो गया है। अब मैं फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दिस पीसी और माई computer का जो ऑप्शन आता है डेस्कटॉप में उसे ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो एक्स्ट्रा हमने एफ ड्राइव डिलीट की है अभी अभी वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, यहाँ पे खाली डी और ई ड्राइव ही शो कर रहा है। जो एफ ड्राइव थी वो यहाँ पे डिलीट करने के बाद डी ड्राइव में मर्ज हो चुकी है। तो फ्रेंड्स ये था किसी भी computer या laptop में किसी भी एक्स्ट्रा हार्ड डिस्क के partition को डिलीट कर कर मर्ज करने का तरीका। I hope कि फ्रेंड्स आप, आप इस वीडियो के माध्यम से किसी भी computer या laptop में हार्ड डिस्क का partition को कैसे डिलीट किया जाता है और डिलीट करने के बाद मर्ज कैसे किया जाता है वो आप जान गए होंगे। और फ्रेंड्स किसी भी नए computer में हार्ड डिस्क का partition कैसे बनाया जाता है वो भी मैंने लिंक ऊपर आई बटन में दिया हुआ है, साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैंने डाला हुआ है, आप चाहे तो वहाँ से भी जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। I hope कि फ्रेंड्स आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है या थोड़ी बहुत भी आपके लिए हेल्पफुल हुई है तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, साथ ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। उसके साथ ही फ्रेंड्स अगर आपको कोई क्वेश्चन या फीडबैक है तो आप उसके लिए हमें कमेंट्स भी कर सकते हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स बेल वाला बटन जो है उसे ही प्रेस कर देना ताकि आपको हमारी आने वाली नई नई और टेक्नोलॉजी वाली वीडियो का जो है अपडेट मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम आपको मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद एंड नमस्कार।